नमस्कार friends, GS Gyan Tube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम heron's formula को डिस्कस करेंगे। heron's formula mathematics के अंदर किसी ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फार्मूला होता है जिसको कि हम कंपटीशन में भी यूज़ करते हैं और क्लास नाइन्थ के ncert के क्लास chapter ट्वेल्व में इसके बारे में दिया गया है। यानी यह एक पूरा एक chapter है क्लास नाइन्थ में, तो इसलिए क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट chapter है। साथ ही साथ जो व्यक्ति कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि आईएएस का, पीसीएस का या एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, उनके लिए भी यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कंपटीशन में भी इस फार्मूले का इस्तेमाल करके किसी ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए पूछा जाता है। तो आज का वीडियो आपके आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए ताकि इससे रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने heron's formula से रिलेटेड कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश किया है। साथ ही साथ क्लास नाइन्थ के chapter ट्वेल्व ncert के बुक्स में जो दिए गए सवाल हैं, यानी क्वेश्चन जो दिए गए हैं, उसमें सारे के सारे क्वेश्चन को हमने इस वीडियो में सॉल्व किया है। इसलिए हर तरह का क्वेश्चन इस वीडियो को देखने के बाद आप लगाने में सक्षम होंगे। साथ ही साथ इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना ना भूलें। लिंक हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, पीडीएफ डाउनलोड करके उसको प्रिंट कर लीजिए, आपका नोट्स तैयार हो जाएगा। और अगर किसी प्रकार से डाउनलोड करने में दिक्कत हो रही है तो हमें मेल कर सकते हैं या हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथ ही साथ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है लिंक, वहाँ से टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी वीडियो और पीडीएफ अवेलेबल है। इस चैनल पर प्रोवाइड किया गया सभी स्टडी मटेरियल हंड्रेड परसेंट फ्री है, इसमें किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया आपसे लिया जाता है। इसलिए आप सभी लोग यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम heron's formula के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, स्केलन ट्रायंगल ऐसा ट्रायंगल जिसके सभी साइड डिफरेंट हो, यानी कि मान लीजिए यहाँ जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा एक ट्रायंगल है पी क्यू आर।
जिसमें सभी साइड डिफरेंट है, यानी पी क्यू की लंबाई मान लिया ए है और क्यू आर की लंबाई मान लिया हमने बी है और आर पी की लंबाई मान लिया सी है, यानी तीनों साइड डिफरेंट डिफरेंट मेजरमेंट के हैं। तो heron's formula अप्लाई करने के लिए इसका फार्मूला होता है heron's का। तो सबसे पहले S बराबर निकालते हैं A plus B plus C by two, यानी जो साइड दिया हुआ है यहाँ पर हमने पी क्यू की साइड की मेजरमेंट लिया है ए और क्यू आर की जो बी लिया है और आर पी की लंबाई जो सी है, इन तीनों को पहले सम करके उसको हाफ कर लेते हैं, यानी A plus B plus C upon two, यानी इस तरह से निकालने के बाद ये एस निकलता है। एस निकालने के बाद हम अप्लाई करते हैं फार्मूला। एरिया का फार्मूला होता है अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C, यानी जो यहाँ पर सम आया था उसको यहाँ पहले लिखेंगे, उसके बाद में इसी सम में से ए साइड को घटा देंगे, यानी ये जो मेजरमेंट है आपका एस माइनस ए कर देंगे, फिर इनटू में एस माइनस बी यानी ये जो मेजरमेंट दूसरा वाला है उसको भी घटा लेंगे, और फिर एस माइनस सी यानी सी वाला मेजर को घटा लेंगे, यानी सभी मल्टीप्लिकेशन में रहेगा घटाने के बाद। फिर उसके बाद में जो हमारा अंडर रूट करने पर जो वैल्यू आती है वो उसकी एरिया हो जाएगी। ये एक heron's formula है। अगर पेरीमीटर पूछा जाए तो सिंपल होता है, पेरीमीटर में क्या करते हैं, सभी साइड को ऐड कर लेते हैं, यानी पी क्यू की लंबाई जो हो, क्यू आर की लंबाई जो होती है और आर पी की लंबाई, सभी को हम सम कर देते हैं यानी जोड़ देते हैं, तो उसका वो पेरीमीटर निकल आता है। तो इतनी बात आपको याद रखना है। इसी फार्मूले को हम कहते हैं heron's formula. इसको हम आगे बहुत ही अप्लाई करेंगे, कई मतलब ढेर सारे सवाल लगाएंगे उसमें सब अप्लाई करेंगे। तो आप पहले ये समझ गए होंगे, जब भी heron's formula अप्लाई करना होता है तो सबसे पहले एस निकालते हैं। एस क्या होता है, सभी साइड का सम अपान टू होता है, और उसके बाद एरिया के फार्मूला होता है अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. ये होता है फार्मूला heron's का। इसी को हम आगे अप्लाई करेंगे, इसको आप तुरंत याद कर लीजिए, आपको याद हो गया होगा। और अगर कोई इक्विलेटरल ट्रायंगल है, हम जानते हैं अगर सभी साइड इक्वल हो, माना P Q, Q R, R P, सभी साइड मान लिया ए ए ए, सभी के मेजरमेंट ए है, तो वहाँ पर हम कहते हैं ये ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल है। अगर सभी साइड बराबर होते हैं तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। तो उसके एरिया निकालने का ये फार्मूला होता है under root three upon four into side का स्क्वायर। यह एक फार्मूला होता है, कब अप्लाई करते हैं, जब इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। हालांकि इस चैप्टर में इसको यूज़ नहीं करना है, फिर भी यहाँ जानकारी के लिए हमने हमने दे दिया है। पेरीमीटर के लिए वही सभी साइड को ऐड कर लेंगे तो पेरीमीटर निकल आएगा।
नेक्स्ट है राइट एंगल ट्रायंगल। जैसा कि हम जानते हैं कोई एक एंगल 90 डिग्री हो जाए तो उसको राइट एंगल ट्रायंगल कहते हैं। तो इसका एरिया निकालने का फार्मूला होता है हाफ बेस इंटू हाइट, यानी ये जो बेस है इनको हाइट से मल्टीप्लाई करके हाफ कर देते हैं तो राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकल आता है। अगर पेरीमीटर निकालना होता है तो सभी साइड को ऐड कर देते हैं। ये इस चैप्टर में सवाल लगाने में यूज होगा पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम का सिंपल कॉन्सेप्ट है, हाइपोटेनस का जो है उसको स्क्वायर कर देंगे, वो बराबर हो जाएगा बेस के स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर। वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, हाइपोटेनस का स्क्वायर is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, मतलब हाइट का स्क्वायर। ये फार्मूला आगे चलकर यूज होगा, इसलिए हमने यहाँ इसको दे दिया है। तो ये थे बेसिक कॉन्सेप्ट, इसके बारे में आप समझ गए होंगे। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस लगाने की कोशिश करते हैं, लगाते हैं, देखते हैं आप कितना समझ पाए हैं। स्क्रीन पर आपको एक क्वेश्चन दिख रहा है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। A traffic signal board indicating school ahead is an equilateral triangle with side A. एक कोई इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यानी जिसके सभी साइड बराबर हैं, और उसमें लिखा हुआ है कि आगे स्कूल है जिसके सभी के साइड ए है, यानी ये भी साइड ए है, ये भी साइड ए है और ये भी साइड ए है। Find the area of a signal board. अब इसका एरिया आपको फाइंड आउट करना है, जो क्या कहते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसका एरिया आपको निकालना है। तो एरिया निकालने के लिए कई फार्मूले हैं, यहाँ पर आपको heron's formula अप्लाई करना है। फिर कह रहा है using Heron's formula if the perimeter is 180 centimetre what will be the area of a signal board. अगर उसका पेरीमीटर दे रखा है 180 सेंटीमीटर तो उसका एरिया बताना है। यहाँ पर ये सवाल है। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आप आराम से कर सकते हैं, यहाँ लगाने की कोशिश करते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये यह एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यहाँ पर लिखा हुआ ना इक्विलेटरल ट्रायंगल, मतलब एक ऐसा ट्रायंगल बनाएंगे, पी क्यू आर हमने एक ट्रायंगल बना लिया जिसका साइड सभी का हमने ए मान लिया, क्योंकि यहाँ ए दे रखा है, क्वेश्चन में दे रखा है कि सभी साइड ए है, तो हमने एक ट्रायंगल बनाया, उसका एरिया सॉरी साइड मान लिया ए ए ए सबका। तो जहाँ दिया हुआ पेरीमीटर, तो पेरीमीटर के लिए हमने अभी बताया कि सभी साइड को ऐड कर लेते हैं। तो मान लिया इस फिगर के हिसाब से P Q plus Q R plus R P यहाँ दिया है, P Q plus Q R plus R P, हम सभी को सम कर लेते हैं। यहाँ पर दिया हुआ ए, सभी का साइड ए दे रखा है, तो हमने सभी की वैल्यू पुट कर दी। यहाँ पर देखिए ए रख दिया, यहाँ पर ए रख दिया, यहाँ पर ए रख दिया। तो सभी के साइड करेंगे तो A plus A plus A मतलब थ्री ए, तो पेरीमीटर आपका थ्री ए आ गया। और इसी पेरीमीटर की वैल्यू यहाँ दे रखा है 180 सेंटीमीटर, 180 सेंटीमीटर, 180 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो इसी थ्री ए के बराबर हम कर देंगे।
तो यहाँ लिखा है perimeter is equal to three A, three A is equal to one eighty. तो थ्री को जब नीचे लाएंगे तो काटेंगे थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्सटी जा, यानी ए की वैल्यू आपकी मिल गई सिक्सटी। तो यहाँ से हम ए की वैल्यू यानी साइड यहाँ पर हमें मिल गया ये सिक्सटी सेंटीमीटर। तो अब इसी फिगर को हम यहाँ फिर से ड्रॉ कर लेते हैं। तो सभी का साइड हम रख देंगे सिक्सटी सिक्सटी सेंटीमीटर। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गया होगा। यानी पेरीमीटर का इस्तेमाल करके हमने इस ट्रायंगल का साइड पता कर लिया। अब हमारे पास साइड की सभी वैल्यू हैं। तो heron's formula अप्लाई करने के लिए हमने बताया पहले एस निकालते हैं, एस निकालने के बाद फार्मूला अप्लाई करते हैं। तो यहाँ एस लगा देते हैं। एस बराबर होता है A plus B plus C upon two. तो यहाँ पर देखिए ए की वैल्यू भी सिक्सटी है, बी की वैल्यू भी सिक्सटी है और सी की वैल्यू भी सिक्सटी है। तो यहाँ हमने रख दिया ए की वैल्यू सिक्सटी, बी की वैल्यू सिक्सटी और सी की वैल्यू भी सिक्सटी। यानी आप इसको सम करिए तो वन एट्टी आता है, वन एट्टी अपान टू। तो इसको जब डिवाइड करेंगे तो इसका आ जाएगा आंसर, अ, नाइन्टी, यानी एस बराबर हमें मिल गया नाइन्टी सेंटीमीटर। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। पहले हम एस निकाल लेते हैं किसी, आ, भी ट्रायंगल का। अब हम लगाएंगे heron's formula. Heron's formula हर बार सवाल लगाते समय यूज़ किया करें ताकि फार्मूला याद हो जाए। फार्मूला क्या है? एस अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. तो ले-, अ, लगा दीजिए इसमें वैल्यू। एस की वैल्यू हमने निकाला नाइन्टी, नाइन्टी रख दिया। फिर ब्रैकेट में एस माइनस ए है, मतलब एस की वैल्यू नाइन्टी, नाइन्टी माइनस सिक्सटी, जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पर साइड दिया हुआ सिक्सटी, तो, आ, यहाँ पर हमने लिख दिया नाइन्टी माइनस सिक्सटी। उसी तरह एस माइनस बी, बी की वैल्यू भी सिक्सटी है तो नाइन्टी माइनस सिक्सटी रख दिया। सी की वैल्यू भी सिक्सटी है तो एस माइनस, सी मतलब नाइन्टी माइनस सिक्सटी। अब आप इसमें सबको घटा दीजिए तो देखिए ये तो नाइन्टी रह जाएगा और यहाँ नाइन्टी में, आ, में से सिक्सटी घटाएंगे तो थर्टी हो जाएगा। इस नाइन्टी में से भी सिक्सटी घटाएंगे तो थर्टी रह जाएगा, यहाँ पर भी नाइन्टी में से सिक्सटी घटाएंगे तो थर्टी रह जाएगा। यानी कि अब अंडर रूट में हमारे पास आ गया वैल्यू ninety into thirty into thirty into thirty, ये आ गया। अब आप इसको सिंपली मल्टीप्लाई कर लीजिए। अब इन सबको मल्टीप्लाई जब करेंगे तो आपका वैल्यू ये आएगा two four three zero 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 three, यह आ गया आपकी वैल्यू। अब इसका क्या करिए, सिंपल अंडर रूट निकाल लीजिए। अंडर रूट निकालना तो आपको जान, आपको पता ही होगा, क्लास एट सेवन में आपने अंडर रूट लगा, निकालना सीखा होगा। तो इसका जब अंडर रूट निकालेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू मिल जाएगी nine hundred under root three centimetre square. ये हो गया आपका heron's formula का इस्तेमाल करके किसी ट्रायंगल का एरिया निकालने का मेथड। तो पहला सवाल जो दिया था उसको हम समझ गए होंगे। आशा करते हैं सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया समझ में तो एक बार फिर से रीप्ले करके वीडियो देख लीजिएगा। तो ये हो गया पहला सवाल। अब दूसरे सवाल पर चलते हैं।
दूसरा क्वेश्चन है, the triangular side wall of a flyover have been used for advertisement. The sides of the wall are 122 metre, 22 metre and 120 metre. The advertisement yield an earning of, uh, 5000 rupees per meter square per year. A company hired one of its wall for 3 months. How much rent did it pay? यानी ये कह रहा है क्वेश्चन कि एक ट्रायंगुलर शेप में कोई वॉल है जिसका जो डायमेंशन है यानी लम-, अ, जो साइड का मेजरमेंट है वो दिया है, अ, 122 मीटर, 22 मीटर और 120 मीटर। ये तीन मेजरमेंट दिए हुए हैं उस ट्रायंगुलर शेप का साइज। अब आपको बताना इसका रेंट कितना आएगा, क्या है, एरिया पहले निकालेंगे। तो सबसे पहले हम फिगर बनाते हैं। ये एक हमने ले लिया figure P Q R, P Q R हमने एक फिगर ड्रा किया, जैसा कि, अ, क्वेश्चन में दिया हुआ एक ट्रायंगल है तो हमने एक ट्रायंगल ड्रा कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, अ, यहाँ दिया है एक मेजरमेंट 122 मीटर, तो हमने मान लिया पी क्यू की लंबाई 122 मीटर है, यानी 122 मीटर दे रखा है पी क्यू की लंबाई। और दूसरा साइड दे रखा है 22 मीटर, तो हमने मान लिया कि पी आर 22 मीटर है। आप कोई भी मेजरमेंट कहीं भी फिट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि इसी इसी सिस्टम से करिए, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं, आंसर वही आएगा। और दूसरा हमने मान लिया नेक्स्ट वाला 120 मीटर ये, तो जो, जो वैल्यू हमारे पास दिया हुआ है उस वैल्यू को हम ट्रायंगल में फिट कर दिए, अलग-अलग जगह पर जैसा जैसा रखना था हमने रख दिया। अब ये बन गया एक ट्रायंगल। अब पहले इसका एरिया निकालेंगे। एरिया निकालने के लिए अभी हमने शुरू शुरू में बताया कि सबसे पहले जब heron's formula अप्लाई करते हैं तो उसमें सबसे पहले एस निकालते हैं। एस क्या होता है, सभी का मेजरमेंट जो होता है उसको सम करके बाई टू कर देते हैं, उसके बाद फार्मूला अप्लाई करते हैं। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से हम देखते हैं एस बराबर A plus B plus C by two. यहाँ ए की वैल्यू देखिए 22 यहाँ दे रखा है, हमने पुट कर दिया। बी की वैल्यू 120 हमने 120 रख दिया, और सी की वैल्यू दे रखा है 22, हमने 22 रख दिया। अब तीनों वैल्यू को सम करके हाफ किया, तीनों वैल्यू जब सम करेंगे 264 आएगा। तो 264 अपान 2, जब 264 को 2 से डिवाइड करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे तो 132 आ जाएगा। ये 132 जो होगा एस होगा, इसी को हम एस कहेंगे। अब आगे हम अप्लाई करेंगे heron's formula.
Heron's formula के लिए एरिया का फार्मूला होता है अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. S की वैल्यू 132 है, यहाँ रख दिया हमने। फिर एस माइनस ए है ब्रैकेट में, तो 32 माइनस 122, यानी ए की वैल्यू जो 122 रख दिया और एस की वैल्यू हमारा निकाला है 132। दूसरा है एस माइनस बी, इसी तरह एस की वैल्यू 132 और बी की वैल्यू 120 हमने रख दिया यहाँ पर। फिर तीसरा है एस माइनस सी, एस की वैल्यू 132 और सी की वैल्यू 22, इस तरह हमने पुट कर दिया, पूरा अंडर रूट लगा दिया। आगे चलते हैं, तो ये हो गया 132, तो ऐसे लिख देंगे। फिर इसको घटाएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, 132 माइनस 122 तो आ जाएगा 10। फिर 132 में से 120 घटाएंगे तो आएगा आपका 12। 132 माइनस 22 तो ये आ जाएगा 110। तो इस तरह से घटाने के बाद ये हमें वैल्यू मिल गई। अब फिर इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, इस सारे वैल्यू को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये वैल्यू मिलेगी 1742400, ये वैल्यू हमें मिल गई सब्ट्रैक्ट करने, मल्टीप्लाई करने के बाद। अब मल्टीप्लाई करने के बाद हम निकालेंगे क्या, अंडर रूट। अंडर रूट निकालने के बाद हमारा जो वैल्यू आएगी 1320, आप कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी 1320 मीटर स्क्वायर ये जो ट्रायंगुलर शेप जो हमारा वॉल था इसका एरिया आ गया। इसका एरिया हमने निकाल लिया heron's formula का इस्तेमाल करके। अब यहाँ पूछा है कि 5000 रुपीज़ पर मीटर स्क्वायर पर ईयर लगता है, यानी एक साल का। हम जानते हैं एक साल में 12 महीने होते हैं, 12 मंथ होता है। तो यहाँ एक मीटर स्क्वायर अगर हायर करता है एक साल के लिए तो उसको देना पड़ता है 5000 रुपये। अब हमें लेना है एक महीने का मान लो, तो हम क्या करेंगे, 12 से डिवाइड कर देंगे। भाई 12 महीने में लग रहा है आपका 5000 रुपये रेंट, तो एक महीने का निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 12 से डिवाइड कर देंगे। तो 12 से हम डिवाइड करके एक महीने का निकाल लेंगे। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि हमें केवल 3 महीने के लिए रेंट पर लेना है। यहाँ देखिए 3 महीने के लिए, तो एक महीने का हमारे पास डिवाइड करने के बाद वैल्यू आ गई, ये वैल्यू एक महीने का है। फिर इसको हम 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा 3 महीने का रेंट आ जाएगा 1 मीटर, यानी 1 मीटर स्क्वायर का। तो इसी तरह हमारे पास टोटल एरिया कितनी है, 1320, यानी 1320। तो यहाँ 1320 से भी मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि ये ये 1 मीटर स्क्वायर का है और उसको हमें निकालना है कितना, 1320 का। तो फिर हम पूरा जब मल्टीप्लाई करेंगे और, और ये इससे काटने के बाद ये वैल्यू हमें मिलेगी 1650000। ये हमें मिल गया, इतना रुपया आपका आएगा 3 महीने का कॉस्ट। इस तरह से जो कंपनी है उसको पे करना पड़ेगा one six five zero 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 या चार बार zero, one six five zero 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 इतना रुपये आपको पे करना पड़ेगा। ये आपका इस कंपनी को हायर करने के लिए देना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन सेकंड था आपके ncert बुक्स का। तो आई होप आपको ये सेकंड क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन है, there is a slide in the park, one of its sides wall has been painted in the same colour, measure with, उसमें लिखा हुआ है keep the park clean and green, green and clean. If the side of the wall are 15 metre, 11 metre, 6 metre, find the area painted colour जो भी है। तो सिंपल क्वेश्चन वही heron's formula. इसमें एक ट्रायंगल दिया हुआ है, उस ट्रायंगल में लिखा हुआ जिसकी डायमेंशन है, एक की लंबाई है 15 मीटर, दूसरा है 11 मीटर, तीसरा है 6 मीटर। यानी एक ऐसा ट्रायंगुलर शेप का फिगर है ऐसे, जिसका एक है 15 मीटर लंबा, दूसरा 11 मीटर लंबा और तीसरा 6। यानी इसका मेजरमेंट देखा जाए 15, 11, 6 है। अब इसको आ, सेम तरीके से अप्लाई करेंगे। सबसे पहले heron's formula का अप्लाई करने के लिए क्या करते हैं भाई, हमने बताया पहले एस निकालते हैं। तो एस निकालेंगे A plus B plus C by two. तो यहाँ पर देखिए ए की वैल्यू आपका 15 है, बी की वैल्यू 11 है, सी की वैल्यू 6 है। अब यहाँ पर ये जरूर नहीं कि ए की वैल्यू 15 ही माने, ए की वैल्यू आप इसको मान सकते हैं, बी इसको मान सकते हैं, सी इसको मान सकते हैं, आपकी इच्छा, कोई भी वैल्यू मान सकते हैं। इसमें ये ज़रूर नहीं कि आप इसी को मानिए, हमने इसको मान लिया है, आप अपने हिसाब से मान सकते हैं, लेकिन मेथड सेम रहेगा। अब देखते हैं ए हमने 15 माना 15, बी है 11, सी है 6। अब इन सबको हमने सम किया, सम करके 2 से डिवाइड कर देते हैं। तो इसको जब सम करेंगे तो उसका आएगा 32, 32 बाई 2 यानी 16। एस की वैल्यू हमें मिल गई 16, एस की वैल्यू हमें मिल गई 16 सॉल्व करने का। अब हम लगाएंगे heron's formula का एरिया निकालने का। क्या फार्मूला होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C, ये फार्मूला होता है। तो एस की वैल्यू हमने निकाला 16, तो रख दिया 16। फिर एस माइनस ए यानी ए की वैल्यू हमने यहाँ हमारे 15 माना है, तो 16 माइनस 15। फिर एस माइनस बी, एस की वैल्यू 16 है और बी की वैल्यू 11 है, तो 16 माइनस 11। फिर एस माइनस सी मतलब 16 माइनस 6। अब हमने सबको घटा दिया तो ये तो हो गया 16। फिर 16 में से 15 गया 1, 16 में से 11 गया 5 और 16 में से 6 गया 10। तो ये हमारे आ, हमें वैल्यू मिल गई घटाने के बाद। अब हम इस सबको मल्टीप्लाई कर लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा 800। अब 800 को हम अंडर रूट निकालेंगे तो मिलेगा 20 रूट टू।
मीटर स्क्वायर। ये रूट में आया है तो यहाँ पर, अ, रूट निकालना तो आपको आता है। 800 का रूट निकालेंगे तो टू हंड्रेड, ट्वेंटी रूट टू आ जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा इसका, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ट्वेंटी रूट टू। तो ये, अ, आपका ये तीसरा क्वेश्चन था। आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा है find the area of a triangle, जिसका टू साइड्स दिया है 18 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर, और साथ ही साथ इसका पेरीमीटर दिया हुआ है। इसमें तीसरा साइड नहीं दिया हुआ है, तो हम मान लेते हैं थर्ड साइड एक्स। एक ट्रायंगल खींचते हैं पी क्यू, क्यू आर और आर पी। इसमें देखिए जो, अ, एक साइड दिया है 18 सेंटीमीटर, यानी हमने रख दिया 18 सेंटीमीटर। दूसरा दिया है 10 सेंटीमीटर, तो हमने यहाँ पर इसकी साइड मेजरमेंट रख दिया 10, और तीसरा नहीं दिया तो हमने एक्स मान लिया। लेकिन यहाँ पर देखिए पेरीमीटर दिया हुआ है, तो पेरीमीटर के लिए फार्मूला हमने बताया था सभी का साइड ऐड कर लेते हैं, P Q plus Q R plus R P. तो हमने यहाँ लिखा है P Q plus Q R plus R P, यहाँ फार्मूला लगा। तो पी क्यू की वैल्यू यहाँ देखिए 18 है, 18 है, तो 18 रख दिया। क्यू आर की वैल्यू यहाँ 10 है, तो हमने 10 रख दिया। और आर पी की वैल्यू एक्स हमने माना है तो एक्स रख दिया। और ये बराबर है पेरीमीटर कितना 42 के दिया हुआ है, तो इक्वल कर देंगे 42। उसके बाद देखिए 18 और 10 ये ऐड हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट को कांस्टेंट के साथ ऐड कर सकते हैं, तो 18 प्लस 10 बराबर 28 आ जाएगा। लेकिन यहाँ x जो है एक वेरिएबल है, ये इसमें ऐड नहीं होगा, बल्कि ऐसे लिख दिया जा, लिया जाता है कि प्लस एक्स करके। इसका मतलब इसका एडिशन आएगा इस पूरे का 28 प्लस एक्स, ये बराबर किसके 42। अब यहाँ पर देखिए वैल्यू प्लस में है, इधर जब जाएगी तो माइनस में हो जाएगी, तो x यहाँ पर रह जाएगा और ये 42 है और ये 28 जाके यहाँ माइनस 28 हो जाएगा, क्योंकि यहाँ वैल्यू इधर प्लस में है और इधर जाके माइनस हो जाता है। हम जानते हैं प्लस वैल्यू अगर है तो इक्वल के उस तरफ जाता है तो माइनस हो जाता है, अगर कोई माइनस वैल्यू है तो इक्वल के उस साइड जाता है तो प्लस हो जाता है, अगर मल्टीप्लाई है तो इधर जाएगा तो डिवीजन में आ जाता है, और डिवीजन में है वैल्यू तो उस साइड में जा कर के इंटू में हो जाता है, मल्टीप्लाई में हो जाता है। तो ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक चीज़ें हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, 28 को इधर ले जा करके माइनस कर दिया, तो x की वैल्यू आ जाएगी 14 सेंटीमीटर। यहाँ x की वैल्यू हमें मिल गई। तो ये जो ट्रायंगल था आपका, इस ट्रायंगल को आप हम इस तरह बना लेंगे। ये वाला ट्रायंगल था, देखिए यहाँ 18 है, यहाँ 10 है, और यहाँ जो x की वैल्यू थी वहाँ हमें मिल गई 14, तो हमने 14 रख दिया। तो इस तरह से ट्रायंगल पी क्यू आर हो गया 18 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर और 14 सेंटीमीटर।
फिर आगे देखते हैं, अब heron's formula अप्लाई करना है। तो heron's formula अप्लाई करने के लिए हमने बताया है दो चीज़ें। पहला हम एस निकालते हैं, उसके बाद फार्मूला अप्लाई करते हैं। तो एस निकालने के लिए सभी का सम कर देते हैं। तो a plus B plus C by two, यानी ए की वैल्यू अट्ठारह है, बी की वैल्यू टेन है और सी की वैल्यू फोर्टीन है। तो eighteen plus ten plus fourteen by two सबको ऐड किया, सबको ऐड किया तो फोर्टी टू आया। अब फोर्टी टू बाई टू करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी वन, यानी इन सबको सम करने के बाद फोर्टी टू आता है। फोर्टी टू को डिवाइड कर देंगे टू से, ट्वेंटी वन आ जाएगा। अब हम अप्लाई करेंगे heron's formula. Heron's formula क्या है? अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. तो एस की वैल्यू ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन लिख दिया हमने। फिर एस माइनस ए आता है यानी ट्वेंटी वन माइनस एटीन, फिर एस माइनस बी आता है twenty one minus ten, S minus C आता है ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन। हमने सबको लिख करके अंडर रूट में डाल दिया। अब ये ट्वेंटी वन तो ट्वेंटी वन रह जाएगा, यहाँ ट्वेंटी वन में से एटीन घटाएंगे तो थ्री आएगा, यहाँ ट्वेंटी वन में से टेन घटाएंगे तो आपका इलेवन आ जाएगा, यहाँ ट्वेंटी वन में से फोर्टीन घटाएंगे तो सेवन आ जाएगा। इस प्रकार से ये वैल्यू हमें मिल गई। अब इस वैल्यू को हम क्या करेंगे, सबको मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा फोर एट फाइव वन। अब इसका अंडर रूट निकाल लीजिए। अंडर रूट निकालने के बाद हमारा आएगा ट्वेंटी वन अंडर रूट इलेवन। तो इस ट्रायंगल का एरिया आ गया ट्वेंटी वन रूट में इलेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस क्वेश्चन का ये आपका आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लिखा है this side of a triangles are in the ratio. अब देखिए ये थोड़ा सा अलग है, इसमें जो वैल्यू दी है साइड का वो रेशियो में दिया हुआ है ट्वेल्व, सेवनटीन और ट्वेंटी फाइव की रेशियो में, लेकिन साथ ही साथ इसका पेरीमीटर दे रखा है फाइव फोर्टी सेंटीमीटर। तो इसको पूछा है फाइंड इट्स एरिया, तो इसका एरिया निकालना है। तो जब कभी याद रखिए कि जब कभी रेशियो में कोई साइड दिया रहता है तो हम किसी वेरिएबल से उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले। तो जैसे यहाँ पर देखिए ट्वेल्व है तो हमने ट्वेल्व एक्स लिख लिया, सेवनटीन है तो सेवनटीन एक्स लिख लिया, और ट्वेंटी फाइव है ट्वेंटी फाइव एक्स लिख लिया। यानी एक्स से मल्टीप्लाई करके हमने सबको इस तरह रेशियो में लिख दिया। एक्स कोई वेरिएबल ले सकते हैं, एक्स ले सकते हैं, वाई ले सकते हैं, जेड ले सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो। यानी कोई एक वेरिएबल मानते हैं, उस वेरिएबल से उसको मल्टीप्लाई करके सिमिलर फॉर्म में लिख देते हैं। वैसे लिख दिया हमने। अब देखिए हमें मिल गया है जो साइड दिया है यहाँ ट्वेंटी फाइव एक्स जो वैल्यू दिया है उसको हम पुट करेंगे। फिर सेवनटीन है, सेवनटीन एक्स लिख दिया। यहाँ ट्वेंटी फाइव, सॉरी ट्वेल्व है तो ट्वेल्व एक्स लिख दिया। तो ये आपका अब एक्स में वैल्यू लिख दिया गया, ये रेशियो वाला इस तरह लगाएंगे। अब सेम फार्मूला जैसे हम अब लगाते चले आ रहे हैं। पहले क्या करेंगे, यहाँ देखिए पेरीमीटर दिया हुआ है तो पेरीमीटर का फार्मूला लगाएंगे। और पेरीमीटर का फार्मूला क्या होता है, सभी साइड का sum, A B plus B C plus C A. यह ए बी है, ये बी सी है, ये सी ए है, तो सभी को हम सम करेंगे। अब देखिए ए बी की वैल्यू हमने कितना रखा है, ट्वेंटी फाइव एक्स, तो यहाँ लिख दिया ट्वेंटी फाइव एक्स। और बी सी की वैल्यू क्या है, सेवनटीन एक्स, तो सेवनटीन एक्स यहाँ रख दिया। और यहाँ सी ए की वैल्यू देखिए ट्वेल्व एक्स हमने रखा है, तो ट्वेल्व एक्स रख दिया। अब ये पूरा सम किसके बराबर होगा, पेरीमीटर जो दिया हुआ है फाइव फोर्टी, तो यहाँ लिख देंगे फाइव फोर्टी, यानी इन सभी का सम करके बराबर फाइव फोर्टी लिख देंगे। अब चूंकि सभी एक लाइक टर्म होता है, सबके साथ एक्स है केवल, तो इसको हम क्या करें, सबको सम करेंगे तो फिफ्टी फोर एक्स आ जाएगा, यानी इन सभी का सम निकालेंगे यानी ऐड करेंगे तो हमारा फिफ्टी फोर एक्स मिलेगा। और ये बराबर कितना है, किसके है, फाइव फोर्टी के। अब इस एक फिफ्टी फोर के इसके नीचे लाएंगे तो यानी फाइव फोर्टी अपान फिफ्टी फोर। अब जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो इसका आ जाएगा वैल्यू टेन, फिफ्टी वन वन जा फिफ्टी वन, फिफ्टी वन टेन जा, तो आगे आपका एक्स का वैल्यू टेन मिल गई। अब हम आते हैं जो वैल्यू हमने माना था, ये देखिए ट्वेल्व एक्स, सेवनटीन एक्स और ट्वेंटी फाइव एक्स। इसमें एक्स जो दिया हुआ है, इस एक्स की वैल्यू यहाँ से लग देंगे, पुट कर देंगे सभी में, सभी में एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे। तो पहला देखिए ट्वेल्व एक्स है, यानी ए बी की लंबाई पहले, सॉरी पहले ए बी की वैल्यू निकालते हैं। ए बी कितना माना हमने, ट्वेंटी फाइव बी। ए बी की वैल्यू जो हमारा देखिए ट्वेंटी फाइव एक्स है, तो यहाँ देखिए twenty five x, twenty five into x की वैल्यू क्या आया है टेन, तो यहाँ टेन पुट कर दिए, तो ट्वेंटी फाइव इंटू टेन बराबर टू फिफ्टी आ गया। ए बी की वैल्यू अब आ गई कितनी, टू फिफ्टी। उसी तरह अब देखिए बी सी की वैल्यू देखते हैं, बी सी की वैल्यू यहाँ दिया सेवनटीन एक्स, तो हम क्या करेंगे सेवनटीन इंटू एक्स मतलब सेवनटीन इंटू टेन, एक्स की वैल्यू यहाँ टेन पुट कर देंगे, तो सेवनटीन इंटू टेन करेंगे तो वन सेवेंटी आ जाएगा। सेम तरीके से हमने सी ए की वैल्यू ट्वेल्व एक्स माना है, तो ट्वेल्व इंटू टेन यानी एक्स की वैल्यू यहाँ पर देखिए टेन रखेंगे तो एक सौ बीस आ गया, वन हंड्रेड ट्वेंटी। इस तरह से हमारे पास ए बी की वैल्यू टू फिफ्टी, बी सी की वैल्यू वन सेवेंटी और सी ए की वैल्यू वन ट्वेंटी आ गया। तो हम एक और फिगर ड्रा कर लेंगे ऐसे। तो यहाँ देखिए ड्रा किया हुआ है, ए बी की वैल्यू हमें मिली है टू फिफ्टी, बी सी की वैल्यू मिला है वन सेवेंटी और सी ए की वैल्यू वन ट्वेंटी। इस तरह से ये जो वैल्यू मिली हुई है इसको रख करके एक नया ट्रायंगल बना लेंगे। यहाँ पर एक ट्रायंगल बन गया। अब सेम heron's formula अप्लाई करेंगे। heron's formula अप्लाई करने के लिए हमने तरीका जो बताया है, पहले एस निकालते हैं। एस कैसे निकालते हैं, सभी वैल्यू को ऐड करके बाई टू कर देते हैं। अब यहाँ देखिए A plus B plus C by two, यानी ए की वैल्यू हमने माना टू फिफ्टी, तो यहाँ लिखा टू फिफ्टी प्लस बी सी की वैल्यू क्या माना है वन सेवेंटी, वन सेवेंटी यहाँ रख दिया, और फिर प्लस वन ट्वेंटी, यहाँ हमने सी ए की वैल्यू वन ट्वेंटी रखा है। अब आप सभी को सम कर दीजिए, अब बाई टू, सभी वैल्यू को सम करेंगे तो हमें मिलेगा कितना फाइव फोर्टी।
Upon two, five forty upon two, इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा टू सेवेंटी यानी दो सौ सत्तर। यानी एस की वैल्यू हमें अब मिल गई है, एस बराबर टू सेवेंटी सेंटीमीटर। अब हम heron's formula का एरिया वाला फार्मूला लगाएंगे। क्या होता है फार्मूला? अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C, ये फार्मूला होता है। अब इसी में जो वैल्यू आपके पास है उसको हम पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। एस की वैल्यू कितना है? टू सेवेंटी, यहाँ देखिए टू सेवेंटी रख दिया। फिर एस माइनस ए है यहाँ पर, तो टू सेवेंटी माइनस टू फिफ्टी, ये वैल्यू ए की वैल्यू रख दिया हमने। फिर आता है एस माइनस बी, एस की वैल्यू है टू सेवेंटी और बी की वैल्यू कितना है वन सेवेंटी, यहाँ रख दिया वन सेवेंटी। फिर एस माइनस सी है तो एस की वैल्यू टू सेवेंटी, यहाँ से माइनस वन ट्वेंटी, यहाँ सी की वैल्यू रख दिया। तो इस तरह से सभी की वैल्यू हमने यहाँ पुट कर दिया और सब्ट्रैक्ट कर लेंगे जहाँ सब्ट्रैक्ट करना ज़रूरी है। तो ये एस जो है टू सेवेंटी से सीधा उतर गया। यहाँ पर टू सेवेंटी माइनस टू फिफ्टी करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी ट्वेंटी, हमने यहाँ ट्वेंटी लिख दिया। इधर देखिए वन सॉरी टू सेवेंटी में से वन सेवेंटी घटाएंगे तो कितना आएगा हंड्रेड, यहाँ हंड्रेड लिख दिया। यहाँ टू सेवेंटी में से वन ट्वेंटी घटाएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आएगा वन फिफ्टी, तो इसको भी लिख दिया। अब क्या करिए, अंडर रूट के अंदर ही इन सबको मल्टीप्लाई कर लीजिए और आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू आएगी eight one zero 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 zero, ये वैल्यू आपको मिलेगी। अब इसका अंडर रूट जब आप निकालेंगे तो नाइन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर इसका वैल्यू आएगा। तो इस तरह से इस ट्रायंगल का जो एरिया होगा nine thousand centimetre square. I hope आपको समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। और एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट वन का ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। An isosceles triangle, isosceles triangle वो ट्रायंगल होता है जिसका दो साइड बराबर होता है। मान लो ये और ये बराबर है, ये वाला कोई डिफरेंट है, तो हम कहेंगे कि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड बराबर होती, तीसरा डिफरेंट होता है, तो उसको हम आइसोसेलेस कहते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसका पेरीमीटर दिया हुआ है और कह रहा है तीस सेंटीमीटर, ईच है साइड बाईस ट्वेल्व सेंटीमीटर, कह रहा है उसका पेरीमीटर दे रखा है थर्टी सेंटीमीटर और जो इक्वल साइड है उसका ट्वेल्व ट्वेल्व सेंटीमीटर है, लेकिन तीसरा भी हमें पता नहीं है तो तीसरा हम मानेंगे कुछ। तो मान लेते हैं तीसरा साइड जो थर्ड साइड है एक्स है। एक ट्रायंगल बनाया हमने यहाँ पर, देख सकते हैं स्क्रीन पर, ए बी सी हमने एक ट्रायंगल ड्रा किया। मान लेते हैं ए सी और बी सी ये दोनों साइड बराबर हैं, इक्वल हैं, तो इक्वल साइड कितना दे रखा है ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो हमने इसको भी ट्वेल्व मान लिया और इसको भी ट्वेल्व मान लिया, और तीसरा डिफरेंट है, हम मान लेते हैं तीसरा साइड एक्स है, चूंकि दिया नहीं तो हम एक्स मान लेते हैं। Let third side be x.
सेंटीमीटर मान लिया। अब हमें लगाना हीरो heron's formula लगाएंगे, उसके पहले हम जो वैल्यू दिया होता है उसी के हिसाब से सवाल लगाते हैं। यहाँ दिया है पेरीमीटर, तो हमने बताया पेरीमीटर निकालने के लिए क्या करते हैं, सभी साइड को सम करते हैं, यानी A B plus B C plus C A. यहाँ दिया है A B plus B C plus C A, सबकी वैल्यू ऐड करेंगे। तो ए बी की वैल्यू हमारे पास एक्स है, यहाँ देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, तो यहाँ एक्स रख दिया। बी सी की वैल्यू क्या है, ट्वेल्व है, यहाँ देखिए ट्वेल्व हमने रख दिया। और सी ए की वैल्यू क्या है, ट्वेल्व है, इसको भी हमने रख दिया। और ये बराबर किसके है, थर्टी के, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ है पेरीमीटर, यही तो वैल्यू होती है पेरीमीटर। तीनों साइड को ऐड कर दीजिए, वो हो जाता है पेरीमीटर। तो x plus twelve plus twelve बराबर थर्टी। अब यहाँ पर देखिए x एक वेरिएबल है, इसमें जुड़ नहीं सकता है, लेकिन ये ट्वेल्व और ट्वेल्व जो है ये कांस्टेंट आपस में जुड़ जाएगा। तो x plus twelve plus twelve करेंगे ट्वेंटी फोर, तो x plus twenty four बराबर थर्टी। अब इस ट्वेंटी फोर को इधर लाएंगे तो x बराबर हो जाएगा, ये थर्टी है ये, और इधर जाएगा क्या होगा, माइनस में आ जाता है। तो आपका ये वैल्यू हो गया थर्टी माइनस ट्वेंटी फोर, यानी x की वैल्यू सिक्स आ गया। यानी यहाँ जो वैल्यू थी ट्रायंगल का जो अननोन था उसको हमने फाइंड कर लिया, ये सिक्स सेंटीमीटर है। अब हमने एक नया ट्रायंगल फिर बना लेंगे। यहाँ पर हमने बना लिया है ट्रायंगल, देख रहे हैं ये तो ट्वेल्व और ट्वेल्व दिया हुआ था और इसकी वैल्यू हमने निकाला है छः सेंटीमीटर। तो ये एक ट्रायंगल हो गया जो कि heron's formula अप्लाई करेंगे। अब अब heron's formula अप्लाई करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले एस निकालते हैं। एस निकालने का क्या मेथड होता है, सभी साइड को सम करके हाफ करते हैं, A plus B plus C by two. तो ए की वैल्यू यहाँ पर सिक्स है तो हमने यहाँ सिक्स रख दिया। बी की वैल्यू यहाँ देखिए ट्वेल्व है, यहाँ ट्वेल्व रख दिया। और सी की वैल्यू भी ट्वेल्व है तो यहाँ ट्वेल्व रख दिया। यानी तीनों की वैल्यू हमने यहाँ लिख दिया। तो यानी six plus twelve plus twelve upon two, यानी सबको ऐड करेंगे तो थर्टी हो जाएगा। Thirty by two, thirty by two मतलब फिफ्टीन, डिवाइड करेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा। यानी एस की वैल्यू हमें क्या मिल गया, पंद्रह, यानी फिफ्टीन मिल गई। अब हम अप्लाई करेंगे heron's formula. Heron's formula के लिए फार्मूला क्या होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. तो एस की वैल्यू हम देख रहे हैं फिफ्टीन दिया हुआ है, तो यहाँ हमने फिफ्टीन रख दिया। फिर एस माइनस ए और ए की वैल्यू यहाँ पर देखिए सिक्स है, तो हम यहाँ पर रखेंगे सिक्स, यानी फिफ्टीन माइनस सिक्स। फिर यहाँ एस माइनस बी आ रहा है, तो एस की वैल्यू हमने लिखा फिफ्टीन और बी की वैल्यू यहाँ देखिए ट्वेल्व दे रखा है, यहाँ ट्वेल्व रख दिया। फिर आता है एस माइनस सी, एस की वैल्यू फिफ्टीन रखा और सी की वैल्यू देखिए ट्वेल्व दिया हुआ है। तो इस तरह से हमने इस ट्रायंगल का इस्तेमाल करके वैल्यू रख दिया। अब हम इसको घटाएंगे, फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस सिक्स घटाएगा नाइन, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व करेंगे तो थ्री और फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व करेंगे तो थ्री, यानी ये घटाने के बाद हमें वैल्यू मिल गई, यानी सब्ट्रैक्ट किया तो हमें ये वैल्यू मिला है। अब हम क्या करेंगे, इन सबको मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा वन टू वन फाइव। अब आप इसका अंडर रूट अगर निकालोगे तो नाइन अंडर रूट फिफ्टीन आएगा इसका अंडर रूट।
तो इस तरह से इस ट्रायंगल का एरिया हमें मिलता है नाइन अंडर रूट फिफ्टीन, यानी नाइन अंडर रूट में फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर। यह आपका इस ट्रायंगल का एरिया का फार्मूला, मतलब ट्रायंगल का एरिया आता है। तो इस तरह से हमने अभी तक देखा ट्वेल्व पॉइंट वन के छः सवाल थे, सिक्स क्वेश्चन थे, हमने सिक्स के सिक्स हमने सॉल्व कर लिया। यहाँ पर देख रहे हैं ट्वेल्व पॉइंट वन जो एक्सरसाइज नंबर था बारह दशमलव एक का, तो उसका हमने सभी क्वेश्चन कर लिया। तो अब चलते हैं ट्वेल्व पॉइंट टू पर, यानी दूसरे एक्सरसाइज पर चलते हैं, उसके भी सारे सवाल सॉल्व करते हैं। अब हम देखते हैं ट्वेल्व पॉइंट टू के क्वेश्चंस को। अभी तक हम I think सभी को समझ में आ गया होगा, जो भी वीडियो देख रहे हैं, आप यूट्यूब पर देख रहे हैं या फेसबुक पर देख रहे हैं, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अगर नहीं समझ में आता, कोई, कोई कुछ ऐसा है कि जिन्हें समझ में नहीं आ रहा, तो उसको भी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमें समझ में आ रहा है, तो हम आपको रिप्लाई करेंगे। तो चलते हैं ट्वेल्व पॉइंट टू पर। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन दिया है, a park in the shape of quadrilateral A B C D has angle C ninety degree, A B nine metre, B C twelve metre, C D five metre और ए डी एट मीटर। ये आपका दिया हुआ मेजरमेंट। फ्रेंड्स, यहाँ क्वाड्रिलेटरल इस्तेमाल किया है। क्वाड्रिलेटरल का मतलब होता है ऐसा कोई इमेज या ऐसा कोई फिगर जिसमें चार साइड हो, केवल फोर साइड हो, कैसा भी हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंग रेक्टेंगल भी हो सकता है, पैरेललोग्राम भी हो सकता है, रोम्बस भी हो सकता है, या और कोई शेप में शेप में हो सकता है। बस इतना ध्यान रखना उसका चार साइड होना चाहिए, फोर साइड है तो क्वाड्रिलेटरल हो गया। तो इस दिए गए मेजरमेंट के हिसाब से हमने यहाँ एक क्वाड्रिलेटरल ड्रा किया है। ये देख रहे होंगे आप, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, हमने ये ड्रा किया है। तो यहाँ पर दिया हुआ है एंगल सी नाइन्टी डिग्री, तो हमने यहाँ एंगल सी नाइन्टी डिग्री दिया है, बना दिया, और यहाँ पर बी डी हमने मिला दिया है। तो जब किसी भी ट्रायंगल में कोई एक एंगल 90 डिग्री हो जाता है तो राइट एंगल ट्रायंगल बन जाता है। तो उसका एरिया निकालना बहुत आसान है, हाफ बेस इंटू हाइट कर देना है, बस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दो चीज़ें दिखाई दे रही होंगी, एक ये राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है और एक ये स्केलन ट्रायंगल दिख रहा है। तो इसमें एक चीज़ फाइंड आउट करना है, बी डी की लंबाई। तो बी डी की लंबाई अभी हमने बताया, पाइथागोरस थ्योरम शुरू में ही बताया था कैसे निकालते हैं। हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ हम इस फिगर के हिसाब से पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे।
तो बी डी स्क्वायर यानी ये हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर बी सी यानी ये साइड बेस और सी डी यानी परपेंडिकुलर। तो यहाँ देखिए ये दिया है ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर, यहाँ दिया है पाँच, फाइव, फाइव का स्क्वायर। तो इसको देखिए ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर और फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव। अब आप इसको सम करिए, अब आप जब इसको सम करेंगे तो वन सिक्सटी नाइन आएगा। तो यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है, स्क्वायर हटाएंगे तो आ जाएगा आपका थर्टीन सेंटीमीटर, यानी कि वन सिक्सटी नाइन का जब अंडर रूट निकालेंगे तो आपको थर्टीन मीटर मिलेगा। तो अब हम देखते हैं आगे, थर्टीन हमें मिल गया इसका हाइपोटेनस, इसका ये वैल्यू मिल गई है थर्टीन। अब हम पहले इस ट्रायंगल का एरिया निकाल लेते हैं, ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है ना, इसका एरिया निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि इसका बेस दिया हुआ है, हाइट दिया, हाइट दिया हुआ है। तो फार्मूला क्या होता है राइट एंगल ट्रायंगल का? One by two base into height. तो वन बाई टू किया, अब बेस आपका ट्वेल्व है तो ट्वेल्व रख दिया यहाँ पर, और हाइट आपका फाइव है तो फाइव रख दिया। निकाल लेंगे तो इसका आएगा थर्टी मीटर स्क्वायर, बारह पंचे साठ, सिक्सटी अपान टू मतलब थर्टी मीटर स्क्वायर, यानी इस वाले का एरिया का फार्मूला, इस वाले ट्रायंगल का एरिया आ गया आपका थर्टी मीटर स्क्वायर। अब आगे बढ़ते हैं इसके लिए, ये जो वैल्यू है इसमें तो सिंपल इसको हम कट करके यहाँ बनाए हुए हैं, ये वाला देख सकते हैं। तो इसका वैल्यू दिया है नाइन, ये एट है, ये थर्टीन है। अब ये दिख रहा है स्केलन ट्रायंगल, तो इसको निकालेंगे, heron's formula अप्लाई करेंगे। heron's formula के लिए क्या है, पहले एस निकालते हैं। एस बराबर A plus B plus C by two, यानी thirteen plus eight plus nine by two कर दिया। तो इसका सम निकाला हमने थर्टी, थर्टी बाई टू यानी फिफ्टीन आ गया। एस की वैल्यू हमें मिल गया फिफ्टीन। अब एरिया का फार्मूला क्या होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C, apply कर दीजिए। एस की वैल्यू यहाँ फिफ्टीन है, फिफ्टीन रख दिया। फिर एस माइनस ए है यानी फिफ्टीन माइनस थर्टीन रख दिया हमने। फिर एस माइनस बी है तो फिफ्टीन माइनस एट कर दिया। फिर एस माइनस सी है यानी फिफ्टीन माइनस नाइन कर दिया। तो जहाँ जहाँ एस है वहाँ वहाँ फिफ्टीन रख दिया और ए बी सी की वैल्यू हमने रख दिया। घटाने, इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें मिलता है क्या, फिफ्टीन में से थर्टीन गया टू मिला, फिफ्टीन में से एट गया सेवन और फिफ्टीन में से नाइन गया सिक्स। तो ये वैल्यू हमें मिल गई। अब क्या करिए, इन वैल्यू को मल्टीप्लाई कर लीजिए। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा twelve sixty, one two six zero. अब हम इसका अंडर रूट निकालेंगे, अंडर रूट निकालेंगे तो हमें ये वैल्यू मिलेगी।
35.496 मीटर स्क्वायर। अब देखिए दोनों ट्रायंगल का एरिया हमें मिल गया, एक मिला 30 यहाँ पर देख सकते हैं, और एक मिला है आपका 35.496। अब पूरे क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालने के लिए क्या करेंगे, हम इन दोनों को ऐड कर देंगे, यानी 30 और ये ऐड कर दिया हमने, यहाँ देख सकते हैं 30 प्लस 35.496, तो हमें मिल गया 65.496, लगभग हम कह सकते हैं 65.5, यानी ये वैल्यू हम 5 मान सकते हैं। तो ये अप्रॉक्सीमेटली मिल गया 65.5 मीटर स्क्वायर, इसकी एरिया आ गई इस सवाल का। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है, find the area of a quadrilaterals A B C D in which A B है 3 सेंटीमीटर, बी सी है 4 सेंटीमीटर, सी डी है चा-, 4 सेंटीमीटर और डी एफ 5 सेंटीमीटर और ए सी है 5 सेंटीमीटर। ये आपका मेजरमेंट दिया है और इसका एरिया निकालना है। तो इस मेजरमेंट का इस्तेमाल करके हम एक क्वाड्रिलेटरल ड्रा कर लेंगे। यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा ए बी सी डी। अब ए बी देख रहे हैं 3 सेंटीमीटर दिया हुआ रख दिया, बी सी 4 और सी डी 4 और ये 5 और ये 5 दिया है। सभी जो जो मेजरमेंट दिया हुआ उसका इस्तेमाल करके हमने एक क्वाड्रिलेटरल ड्रा कर लिया। तो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा दो ट्रायंगल, लेकिन यहाँ एक चीज़ देखने वाली बात है, ए बी सी को ध्यान से देखिए। ए बी सी को देखने पर यह 3 सेंटीमीटर दे रखा है, ये 4 सेंटीमीटर और ये 5 सेंटीमीटर, यानी ये ट्रिपलेट बन गया, राइट एंगल ट्रायंगल बनना है। तो इसको हमने यहाँ ड्रा कर दिया है, देखिए 3 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर। अब इसको चेक करेंगे कि राइट एंगल ट्रायंगल है कि नहीं। तो इसको चेक करने का सिंपल तरीका होता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर इन दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर हो जाए तो राइट एंगल ट्रायंगल हो जाता है। तो यहाँ हम देखिए वेरीफाई कर लेते हैं, ए सी बराबर A B square plus B C, B C का स्क्वायर रख दिया, 5 का स्क्वायर यहाँ देखिए 5 का स्क्वायर इक्वल टू 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर रख दिया। तो देखिए यहाँ 25, 25 बराबर आ रहा है, इसका मतलब राइट एंगल ट्रायंगल है। तो इसका वैल्यू हम निकाल सकते हैं राइट एंगल ट्रायंगल का फार्मूला अप्लाई करके। तो उसका फार्मूला क्या होता है, half base into height. Half लिखिए, बेस क्या है हमने माना 3 सेंटीमीटर, यहाँ 3 रख दिया, और हाइट क्या है 4 सेंटीमीटर, 4 रख दिया। तो इसको सॉल्व करेंगे तो छः, छः सेंटीमीटर आ जाएगा आपका एरिया। तो ट्रायंगल ए बी सी का एरिया आ गया 6 सेंटीमीटर स्क्वायर।
अब आते हैं सेकंड पर, इसको देखते हैं। इसको हमने कट करके यहाँ लिखा है, ये फाइव है, ये फोर है, ये फाइव है। इसका मतलब यहाँ heron's formula लगाएंगे। heron's formula सिंपल, पहले क्या करते हैं, एस निकालते हैं। एस की वैल्यू कैसे निकालते हैं, A plus B plus C by two. A की वैल्यू फाइव, बी की वैल्यू फोर, सी की वैल्यू फाइव हमने रख दिया। Five plus four plus five upon two, यानी फोर्टीन अपान टू यानी सेवन आ गया। यानी एस की वैल्यू हमें मिल गया सेवन। अब हम heron's formula में अप्लाई करेंगे। अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C दिया हुआ है, तो हम रखते हैं। एस की वैल्यू यहाँ देखिए सेवन रख दिया। फिर यहाँ एस आ रहा है सेवन माइनस फाइव पहला साइड, एस माइनस बी यानी seven minus four, S minus C seven minus five रख दिया हमने वैल्यू। अब इस एस की वैल्यू यहाँ सेवन है, सेवन रहने दिया। अब यहाँ सेवन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे तो दो बचेगा, टू लिख दिया हमने। यहाँ सेवन में से फोर घटाएंगे तो थ्री बचेगा। यहाँ सेवन माइनस टू घटाएंगे तो फाइव घटाएंगे तो टू मिलेगा। तो इस तरह से घटाने के बाद हमें ये वैल्यू मिल गई। अब हम इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आएगा एट्टी फोर, और फिर एट्टी फोर का रूट निकालेंगे तो ट्वेंटी टू रूट ट्वेंटी वन आ जाएगा, और ट्वेंटी वन का रूट निकालेंगे तो आएगा फोर पॉइंट फाइव एट थ्री। फिर इसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा nine point one double six centimetre square. यानी दूसरा वाला जो ट्रायंगल था उसका आ गया नाइन पॉइंट वन डबल सेवन, इसका इसका आ गया आपका एरिया। अब हमारे पास दोनों एरिया अवेलेबल है। एक है आपका आ, यहाँ देखें छः सेंटीमीटर दिया हुआ है, और दूसरा जो हमने हमने निकाला है nine point one six six centimetre दिया है। अब दोनों को हम ऐड कर लेंगे। Six plus nine point one six six को ऐड करेंगे तो फिफ्टीन पॉइंट वन डबल सिक्स आ जाएगा इसका आंसर। तो ये पूरे क्वाड्रिलेटरल का एरिया आ गया। इस तरह से area of a quadrilateral A B C D is fifteen point two, यानी ये वन पॉइंट वन सिक्स सिक्स को हम टू अप्रॉक्स में मान सकते हैं। तो इस तरह से हम लिख देंगे fifteen point two centimetre square approximately. तो I hope ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Radha made a picture of an aeroplane with coloured paper as shown in the figure. जैसा कि फिगर में ये दिखाई दे रहा होगा आपको, ये एक एरोप्लेन बनाया है। तो आपको इसका पेपर का जो यूज़ किया गया है उसका एरिया कितना है वो निकालना है। तो ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आप यहाँ देख सकते हैं, पहले ये ट्रायंगल दिख रहा है इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो इसका एरिया निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए पिक्चर में ये राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, तो राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकाल लेंगे।
नीचे देखिए ये वाला पोर्शन, ये रो ट्रेपेजियम दिख रहा है, ट्रेपेजियम निकाल लेंगे। और एक राइट एंगल ट्रायंगल इधर है, एक राइट एंगल इधर है, तो हम इन सब का एक एक करके निकाल लेंगे। पहले चलते हैं इस पर, जो इक्विल सॉरी आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल को इसको हमने यहाँ ड्रा किया है। देखिए ये है फाइव सेंटीमीटर दिया है, ये फाइव सेंटीमीटर दिया है और ये वन सेंटीमीटर दिया हुआ है नीचे साइड, यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसका एरिया निकालने के लिए हम heron's formula अप्लाई करेंगे। एस पहले निकालेंगे, एस बराबर A plus B plus C by two, यानी सबका सम करेंगे और बाई टू कर देंगे, यानी one plus five plus five, यानी इस इसकी वैल्यू क्या होगी एलेवन बाई टू, यानी फाइव पॉइंट फाइव। इसका एस आ गया हमें। अब हम heron's formula का एरिया वाला फार्मूला लगाएंगे। क्या होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. तो एस के वैल्यू फाइव पॉइंट फाइव था, यहाँ एस माइनस ए है, देखिए फाइव पॉइंट फाइव माइनस वन है क्योंकि एक साइड वन दिया हुआ है। दूसरा एस माइनस बी यानी फाइव पॉइंट फाइव माइनस फाइव। तीसरा है एस माइनस सी, ये भी है आपका फाइव पॉइंट फाइव माइनस फाइव क्योंकि ये फाइव फाइव दिया हुआ है। अब इसको देखिए फाइव पॉइंट फाइव यहाँ रहने देंगे, इसको घटाएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आएगा फोर पॉइंट फाइव। यहाँ पर घटाएंगे तो पॉइंट फाइव आएगा, यहाँ पर घटाएंगे तो फाइव पॉइंट फाइव आएगा। इस तरह से ये घटाने पर हमें वैल्यू मिल गई। अब हम क्या करेंगे, इन सभी वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद हमें ये वैल्यू मिलेगी six point one eight seven five. अब हम इसका अंडर रूट निकालेंगे। अंडर रूट जब निकालेंगे तो इसको आएगा zero point seven five under root में एलेवन, यानी जीरो पॉइंट सेवन फाइव और रूट में आपका इलेवन आ जाएगा। ये आपका वैल्यू, और रूट इलेवन की जो वैल्यू रख देंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। रूट इलेवन का होता है थ्री पॉइंट थ्री वन सेवन। आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा two point four eight eight centimetre approximately. इस तरह से पहले का यानी इसका एरिया हमें मिल गया, फर्स्ट वाले का, फर्स्ट वाले का एरिया मिल गया। इसको हमने पहला ही क्वेश्चन मान लिया है, ये टू पॉइंट फोर एट एट। अब आते हैं सेकंड पर, जो हमारा रेक्टेंगल दिया हुआ ये वाला पोर्शन। रेक्टेंगल का एरिया का फार्मूला आप सभी को पता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ दिया हुआ है six point one sorry six point five और ब्रेथ दे रखा वन सेंटीमीटर। यहाँ आप देख सकते हैं मेजरमेंट पे, ये देखिए ये दिया हुआ सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और इसका ब्रेथ दिया हुआ वन सेंटीमीटर। तो लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी इसको सीधा कर देंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंटू वन, तो यानी ये सिक्स पॉइंट फाइव आ जाएगा। यानी सेकंड वाले जो रेक्टेंगुलर टाइप का है उसका एरिया 6.5 आ गया, तो आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया। अब आते हैं ट्रेपेजियम शेप में जो दिया हुआ है, सबसे नीचे देखिए ये ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम क्या होता है, ऐसे दो पैरेलल साइड होती हैं और दो अनपैरेलल साइड होती हैं, तो इस तरह की इमेज को हम कहते हैं ट्रेपेजियम। इस तरह भी हो सकता है और ये ऐसे भी हो सकता है, ये होता है ट्रेपेजियम। यानी इसके लिए कंडीशन यह है कि कोई दो साइड, यानी ये है और ये साइड पैरेलल होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ये ट्रेपेजियम दिख रहा है, ये इसकी, इसकी इस साइड की वन है, इसका टू है, तो इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये वन है और ये है टू है, तो ये पॉइंट फाइव इधर निकल गया, पॉइंट फाइव निकल गया, क्योंकि ये वन वन है, हमने ड्रॉ किया। अब यहाँ देखिए वन सेंटीमीटर ये दे रखा है और पॉइंट फाइव ये है, तो इसको हाइट निकालने के पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल करके, पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करके, तो यहाँ हमने अप्लाई किया तो पॉइंट एट सिक्स सिक्स आ गया आपकी हाइट। अब आप क्या करेंगे, ट्रेपेजियम का एक फार्मूला होता है एरिया निकालने का। Area of trapezium is equal to one by two sum of parallel side into height. यह किसी ट्रेपेजियम का एरिया निकालने का फार्मूला होता है। तो ये होती है पैरेलल साइड, ये ऊपर और नीचे पैरेलल साइड होती है। तो हमने क्या किया, वन बाई टू फार्मूला में है सम ऑफ पैरेलल साइड, मतलब ये साइड और ये साइड ऐड कर लेंगे। यहाँ वन दिया है, यहाँ टू दिया है, तो टू और वन ऐड करेंगे तो यहाँ हो जाएगा थ्री इंटू हाइट, यानी ये जो हाइट हमने अभी निकाला है पॉइंट एट सिक्स सिक्स, तो यहाँ रख दिया हमने। अब क्या करें, इसको सम करेंगे तीन हो जाएगा, थ्री वन बाई टू, यानी हमें क्या मिला one by two into three into zero point eight six six ये आया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे हमारे पास आ जाएगी वैल्यू one point two nine nine centimetre. तो ये ट्रेपेजियम का भी हमने निकाल लिया एरिया। तो इस तरह से हमने क्या किया, इस ट्रायंगल का निकाल लिया और ये रेक्टेंगल का निकाल लिया और ट्रेपेजियम का निकाल लिया। अब ये दोनों जो ट्रायंगल बच रहे हैं ये दोनों सेम हैं। राइट एंगल ट्रायंगल एक का निकालिए, डबल कर दीजिए, दूस, दूसरा भी आ जाएगा, तो हम इसका भी निकालने निकाल लेते हैं। यहाँ देखिए इसको हमने ड्रॉ किया है, ये सिक्स सेंटीमीटर है और ये वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। ये राइट एंगल ट्रायंगल बनना है, तो इसका फार्मूला होता है हाफ बेस इंटू हाइट। तो हाफ बेस आपका क्या है, सिक्स है, और हाइट क्या है वन पॉइंट फाइव, जो भी है आप इसको बेस मान लो या इसको बेस मान लो। यहाँ पर हमने इसको बेस मान लिया है, या हाइट मान लिया है, तो वन पॉइंट फाइव इंटू सिक्स, आगे पीछे कोई मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा 4.5। हमने बताया है इस साइड का जो 4.5, दूसरा वाला भी यही आ जाएगा 4.5, दोनों सेम है। अब हम टोटल एरिया कैसे निकालेंगे, सभी को सम कर देंगे। सभी को सम करेंगे तो आएगी वैल्यू 19.287। तो इस तरह से जो एरोप्लेन बनाया गया उसमें जो पेपर यूज़ हुआ है उस टोटल पेपर का एरिया आया 19.287 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका आंसर हुआ। I hope ये क्वेश्चन आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a triangle and a parallelogram have the same base and area. यानी आपके पास एक ट्रायंगल है और एक पैरेललोग्राम है, दोनों का एरिया सेम है, ये क्वेश्चन कह रहा है। दूसरा, if the side of a triangles are 26, 28 और 30, यानी जो ट्रायंगल है उसका साइड दे रखा है, एक दे रखा है 26 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर, ये साइड दे रखा है। और पैरेललोग्राम स्टैंड्स बेस 28 सेंटीमीटर, यानी जो पैरेललोग्राम बनाया गया उसका बेस कितना है, 28 सेंटीमीटर है। अब इसका हाइट बताना है पैरेललोग्राम का, ठीक है, तो लगाते हैं। पहले देखते हैं ये जो ट्रायंगल दिया हुआ है इसका एरिया निकालते हैं। एरिया निकालेंगे क्यों, कैसे, heron's formula का इस्तेमाल करके। क्यों? क्योंकि सबका साइड डिफरेंट है। तो heron's formula अप्लाई करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले एस निकालते हैं। तो एस लगाएंगे, A plus B plus C by two, S यानी ए की वैल्यू हम हमने क्या लिया 30, बी की वैल्यू लिया सॉरी ए की वैल्यू 28, बी की वैल्यू 30 और सी की वैल्यू 26। आप कोई वैल्यू ले सकते हैं, जरूर नहीं कि इसी क्रम में लीजिए। आप ए इसको मान सकते हैं, इसको मान सकते हैं, जिसको आप चाहे मान सकते हैं, बी जिसको मान सकते हैं, ऐसा नहीं कि इसी इसी सिस्टम से लगाएं। तो ए बी सी हमने लिया 28, 30 और 26। अब आप इसको सबको सम करिए। सम करने के बाद आया 84। 84 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो 42 आ जाएगा, यानी कि हमें S की वैल्यू मिल गई 42, S बराबर 42 मिल गया। अब हम heron's formula का एरिया वाला फार्मूला लगाएंगे। क्या फार्मूला होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C, ये फार्मूला होता है। तो S की वैल्यू हमारा है 42, 42 रख दिया। फिर S minus ए यानी 42 माइनस 28, S minus B यानी 42 माइनस 30, S minus C मतलब 42 माइनस 26। जो ए बी सी की वैल्यू थी उसको हमने यहाँ पुट कर दिया। अब ये तो 42 ऐसे रह जाएगा क्योंकि इसको घटाना ही कैसे, यहाँ पर देखिए सब्ट्रैक्ट करना है 42 माइनस 28 तो बचेगा कितना 14, यहाँ 42 माइनस 30 है तो बचेगा 12, 42 माइनस 26 तो यहाँ बचेगा 16। सबको सब्ट्रैक्ट कर दिया। सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें ये वैल्यू मिल गई। अब हम क्या करेंगे, इन सब वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद हमें ये वैल्यू मिली 112896। अब हम इसका अंडर रूट निकालेंगे। जब हम इसका अंडर रूट निकालेंगे तो आएगा 336 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब ये हुआ जो ट्रायंगल हमारा था उसका एरिया आएगा 336, इसका एरिया आ गया 336। और क्वेश्चन में कह रहा है जो ये पैरेललोग्राम है उसका और ट्रायंगल का एरिया सेम है। देखिए बेस सेम है और एरिया भी सेम है, तो जो एरिया यहाँ इसका हमने निकाला है वही एरिया इसके बराबर कर देंगे पैरेललोग्राम को। क्यों? क्योंकि पैरेललोग्राम का एरिया ट्रायंगल के एरिया के बराबर है, क्वेश्चन खुद कह रहा है। तो अब हम पैरेललोग्राम का एरिया का फार्मूला लगाएंगे। पैरेललोग्राम के एरिया का फार्मूला क्या होता है? जैसे मान लीजिए ये पैरेललोग्राम है, ये होता है बेस और यहाँ पर दी होती है हाइट। तो फार्मूला होता है बेस, इसको मान लेते हैं बी, इसको एच मान लेते हैं। तो बेस इंटू हाइट इसका फार्मूला होता है एरिया निकालने का। तो बेस इंटू हाइट, और ये एरिया किसके बराबर होगा? 336, क्योंकि कह रहा है तो यही इसका एरिया हो जाएगा। तो 28 बेस दे रखा है, यानी इसका बेस क्वेश्चन में कह रहा है 28 है, 28 रख दिया। एच हमें नहीं पता तो एच ही रहने देंगे। तो 28 इंटू एच बराबर 336 ये आ गया। तो एच बराबर क्या करेंगे, इसको एच इसके नीचे ले आए तो इसको डिवाइड काटेंगे, डिवाइड करेंगे तो 12 आ जाएगा। यानी हाइट आपकी कितना मिल गई, 12 सेंटीमीटर या, या मीटर जो भी है। तो इस पैरेललोग्राम का जो हाइट हमें मिल गया 12 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, यही इसका आंसर हुआ। I hope ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a rhombus shaped field has a green grass for 18 cows to graze. एक रोम्बस टाइप का फील्ड है। रोम्बस किसको कहते हैं? ऐसा फिगर जिसके सभी साइड बराबर होता है। जैसे आपने स्क्वायर देखा होगा, स्क्वायर में सभी साइड बराबर होता है, तो स्क्वायर का ही छोटा भाई होता है रोम्बस। स्क्वायर को थोड़ा टेढ़ा कर देते हैं तो वो बन जाता है रोम्बस। यानी ये आपका स्क्वायर है, स्क्वायर में क्या है, सभी साइड बराबर होता है, साथ ही साथ इसका डायगोनल भी बराबर होता है, और तीसरी बात है इसका जो साइड है ना हमेशा 90 डिग्री क्रॉस करेगा, तो हो जाता है स्क्वायर। और यहाँ पर भी 90 डिग्री क्रॉस करता है। लेकिन जो रोम्बस होता है इसको थोड़ा तिरछा कर दीजिए इसे ऐसे, यानी ये साइड तो सबका बराबर है लेकिन डायगोनल अलग हो गया। यहाँ पर सभी डायगोनल बराबर थे, यहाँ डायगोनल ये लंबा हो गया, छोटा हो गया, तो डायगोनल डिफरेंट हो गया। दूसरा क्या है, यहाँ पर सभी 90 डिग्री क्रॉस कर रहे थे साइड, यहाँ पर 90 डिग्री क्रॉस नहीं कर रहे हैं, जरूरी नहीं होता है। हाँ, लेकिन यहाँ 90 डिग्री क्रॉस करेगा, तो एक दो फीचर चेंज हो जाता है, एक तो डायगोनल यहाँ बराबर था, यहाँ बराबर नहीं रह जाता है, और दूसरा यहाँ 90 डिग्री रहता है, यहाँ 90 डिग्री नहीं रह जाता है, बस फर्क यही है। लेकिन साइड इसका भी इसका भी सेम होता है। तो आपको यहाँ बात हो रही है रोम्बस की।
तो एक ग्रास लैंड है, मतलब घास का मैदान है, उसमें 18 गाय चर रही हैं और सभी जो रोम्बस है वो साइड कितना दिया है, 30 मीटर 30 मीटर 30, यानी ये साइड 30 है, ये भी 30, ये भी 30, ये भी 30, 30 30 30 का मेजरमेंट है। अब आपको बताना है एक जो डायगोनल है 48 मीटर दे रखा है, तो आप पहले इसका एरिया निकालेंगे। एरिया निकालने के बाद डिवाइड करेंगे 18 से, 18 से, क्योंकि वो 18 गाय चर रही हैं तो कितना कितना मिलेगा एक एक गाय को चरने के लिए घास। तो देखते हैं क्वेश्चन। पहले क्या करिए, इसको सॉल्व करने का तरीका यह है, आप इसको यहाँ से कट कर दीजिए तो आपको एक ट्रायंगल मिल जाएगा। ये ट्रायंगल मिल गया और एक ट्रायंगल मिल गया, इसको डबल कर देंगे तो दोनों हो जाएगा। तो सबसे बेटर तरीका सॉल्व करने का यह है कि ये ट्रायंगल का निकाल लीजिए और इसको डबल कर दीजिए तो पूरा एरिया का आ जाएगा। तो चलते हैं, यहाँ पर हमने कट करके लिख दिया ये 48, ये वैल्यू जो 48 था यहाँ पर 48 लिख दिया, ये 30 है ये 30 लिख दिया, और ये आपका आ, आ, 30 है तो ये भी 30 लिख दिया। या इसको कर लीजिए, इसको कर लीजिए, या इसको कर लीजिए, बात एक ही है। तो यहाँ हमने ए बी सी लिखा हुआ है, यानी ये आपका ए है, ये वैल्यू यहाँ लिख दिया, बी यहाँ है और डी यहाँ, हमने इस ट्रायंगल को कट किया है, यहाँ लिख दिया। जो आएगा उसको डबल कर देंगे, पूरा आ जाएगा। तो उसको heron's formula अप्लाई करेंगे, कैसे करेंगे, तो पहले एस निकालेंगे। एस के लिए A plus B plus C upon two, तो thirty plus thirty plus forty eight ये लिख दिया, अपान टू कर देंगे। तो इसको जब सम करेंगे 108 आएगा, 108 बाई टू यानी 54। तो एस की वैल्यू हमें मिल गया 54। अब एस की वैल्यू निकालने के बाद क्या करेंगे, अंडर रूट निकालेंगे, एरिया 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 फार्मूला लगाएंगे, S S minus A, S minus B, S minus C. तो एस की वैल्यू 54, 54 माइनस ए की वैल्यू क्या है 30, 54 माइनस 30 और 54 माइनस 48, सभी की वैल्यू ए बी सी की रख दिया हमने। और उसके बाद सब्ट्रैक्ट कर देंगे। यहाँ देखिए 54 लिख दिया और 54 माइनस 30 है 24 आ गया, 54 माइनस 30 है 24 आ गया और 54 माइनस 48 6 आ गया। अब क्या करेंगे, इन सबको सम मल्टीप्लाई कर लेंगे, इन सभी वैल्यू को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आएगा ये वैल्यू 186624। अब इसका अंडर रूट निकालेंगे, अंडर रूट निकालने के बाद आएगा 432, यानी एरिया ऑफ ट्रायंगल आ गया 432 मीटर स्क्वायर। अब हमने बताया कि यहाँ पर एक का निकल गया, इतने का निकल गया, और इसको डबल कर दिए तो दोनों का आ जाएगा क्योंकि दोनों बराबर हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पर दो बार ऐड कर लिया, two four four thirty two, four thirty two दोनों का ऐड किया तो एट सिक्सटी फोर मीटर स्क्वायर उस पूरे रोम्बस का एरिया आ गया हमारा। अब इस रोम्बस का एरिया जो आया है इसमें 18 गाय चल रही हैं, 18 गाय, तो ये 864 को हम 18 से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा आपका आंसर 48 मीटर स्क्वायर। यानी पर गाय को ग्रेज करने के लिए 48 मीटर स्क्वायर एरिया चाहिए। 18 से डिवाइड किया क्योंकि 18 गाय ग्रेज कर रही हैं, चर रही हैं, उसमें दिया हुआ क्वेश्चन में। तो आपका आंसर क्या हुआ, 48 मीटर स्क्वायर। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है and umbrella. An umbrella is made up by stitching 10 triangular piece of cloths of two different colours. यानी 10 ट्रायंगुलर शेप में यूज़ किया गया है दो कलर में, यानी पाँच पाँच, यानी 5 एक कलर का है, 5 एक कलर का है, इसका मतलब ये हुआ। और उसका मेजरमेंट दिया है 20 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर और 50 सेंटीमीटर, जैसा कि हमने यहाँ फिगर ड्रॉ किया है। ये एक फिगर है, इसी तरह से 10 है तो पाँच पाँच के दो सेट हैं, तो एक का निकाल लेंगे फिर हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये दिया है 50 सेंटीमीटर, ये 50 सेंटीमीटर और ये 20 सेंटीमीटर। तो इसका एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, heron's formula अप्लाई करेंगे। तो पहले एस निकालते हैं, जैसा कि आप शुरू से जान रहे हैं, A plus B plus C by two, यानी आपका क्या हुआ 20 प्लस 50 प्लस 50, सभी को सम किया यहाँ पर अपान टू, तो 120 अपान टू मतलब 60। एस की वैल्यू हमें मिल गई, एस की वैल्यू हमें 60 मिल गई। अब हम heron's formula अप्लाई करेंगे एरिया के लिए। तो एरिया का फार्मूला क्या होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. अब वैल्यू हम पुट कर देंगे, एस की वैल्यू 60 हमने निकाला है यहाँ पर देखिए, फिर एस माइनस ए यानी 60 माइनस ए यानी 20, फिर एस माइनस बी यानी 60 माइनस 50 यहाँ, फिर एस माइनस 60, फिर यहाँ पर 50 देखिए। तो सबकी वैल्यू हमने पुट कर दिया यहाँ पर। पुट करने के बाद अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये ऐसे रह जाएगा। अब 60 में से 20 घटाएंगे तो 40 आएगा, और 60 में से 50 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 10 आएगा, यहाँ पर 60 माइनस 50 करेंगे तो 10 आएगा। इस तरह से हम सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। इसके बाद क्या करेंगे, हम इन सब को मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद मिलेगा 240000। अब हम इसका अंडर रूट निकालेंगे। अंडर रूट, रूट जब निकालते हैं तो 200 रूट सिक्स आता है इसकी वैल्यू। अब देखिए एक ट्रायंगल का एरिया आया है, इसका एक ट्रायंगल का एरिया आया है 200 रूट सिक्स। तो हमने बताया यहाँ पर 10 दिया है जिसमें दो कलर में है, यानी पाँच पाँच का पीस है, तो पर पीस पर कलर का पूछा है, तो हम मान लेते अ, 5 ट्रायंगुलर पीस है, तो इसको हम 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी 200 रूट सिक्स इंटू फाइव, तो आएगा 1000 रूट सिक्स। यानी हर एक कलर, मान लो एक वाइट है एक ब्लैक है, तो वाइट पाँच है और ब्लैक पाँच है, तो एक एक का यानी वाइट का टोटल आ गया one one thousand root six एक का आ गया। उस तरह ब्लैक का भी कर लीजिए one thousand root six centimetre square, यानी ईच का जो है किस किस कलर का जो भी अवेलेबल है उसका ये एरिया आ गया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हमने सॉल्व किया, इसका आंसर आपका मिल गया one thousand root six centimetre square. ये I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, इसका सॉल्यूशन कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, a kite is in the shape of the square, diagonal ये दे रखा है thirty two centimetre, isosceles triangle is based eight centimetre और सिक्स सेंटीमीटर बेस दे रखा है, ठीक है। कह रहा है एक स्क्वायर है, ऐसे मान लेते हैं स्क्वायर दे रखा है, तो इसका डायगोनल दिया है थर्टी टू, यानी ये डायगोनल थर्टी टू है और ये डायगोनल भी थर्टी टू है, और इसके नीचे एक दिया हुआ ट्रायंगल जो कि आइसोसेलेस है, यानी ये छः है, ये छः है और ये आठ है, एट सेंटीमीटर है, इस तरह से बना हुआ है। अब आपको इसका एरिया निकालना है, तो सिंपल किसी स्क्वायर का एरिया निकालने के लिए सिंपल फार्मूला होता है diagonal D one into D two upon two भी कर सकते हैं, ये रोम्बस में भी अप्लाई कर सकते हैं और स्क्वायर में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ठीक है, हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं। वन बाई टू डायगोनल का स्क्वायर, वन बाई टू लिखा, डायगोनल हमारा थर्टी टू दे रखा है तो थर्टी टू का स्क्वायर कर दिया, और इसको सॉल्व करने के बाद हमें मिला फाइव हंड्रेड ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी इस पूरे का एरिया आ गया हमारा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर इसका हाफ किया जाए तो हाफ करेंगे तो आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, यानी हाफ पूछा तो हाफ हमने निकाल दिया, इसका हाफ कर देंगे two fifty six centimetre square each आ जाएगा। अब आता है नीचे वाला, ये सवाल सॉल्व करेंगे तो इसको हम अप्लाई अप्लाई करेंगे heron's formula. कैसे, S बराबर A plus B plus C by two, ये अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर देखिए छः दिया है, सिक्स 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 और एट, यानी six plus six plus eight upon two, यानी ट्वेंटी अपान टू यानी टेन आ गया, यानी एस की वैल्यू हमें मिल गया टेन। अब एरिया निकालेंगे, अंडर रूट में S S minus A S minus B S minus C, put कर दीजिए वैल्यू, यहाँ एस की वैल्यू टेन है, S minus six S minus six और एस माइनस एट, यानी सबकी वैल्यू रखने के बाद हमें मिलेगा, सॉल्व करने के मिला ये टेन फोर फोर टू। मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब इसको अंडर रूट निकालेंगे तो एट रूट फाइव आ जाएगा, और फाइव अंडर रूट फाइव की वैल्यू रखेंगे तो आपका यहाँ मिल जाता है आपका seventeen point nine two centimetre square, यानी जो नीचे वाला ट्रायंगल जो जुड़ा हुआ था उसका आंसर हमें मिल गया।
तो इस तरह से थर्ड वाले ट्रायंगल का जो सेट एरिया है 17.92, पहले का हमने देखा 256, दूसरे वाला का 256 और तीसरे का हमें मिला 17.92 सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरह सबको सम करेंगे तो 529.92 सेंटीमीटर स्क्वायर इस पूरे काइट का एरिया आ गया। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A floral design on the floor is made up of 16 tiles. कोई डिज़ाइन बना हुआ है जिसमें 16 टाइल यूज़ किया गया है, ट्रायंगुलर शेप में है, जिसका मेजरमेंट दिया हुआ है 9 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर और 35 सेंटीमीटर। अब उसको पॉलिशिंग करना है, उसका रेट 50 पैसे के हिसाब से बताना है। तो सिंपल हम क्या करेंगे, उसका एरिया निकाल लेंगे। एक टाइल्स का एरिया निकालिए, फिर 16 से मल्टीप्लाई कर दिए, पूरे का आ जाएगा, और फिर जो कॉस्ट है उसको मल्टीप्लाई करके उसका निकाल लेंगे कितना आ रहा है। तो पहले एरिया निकालेंगे एक टाइल्स का। क्या फार्मूला है, एस बराबर A plus B plus C by two. यहाँ पर देख लीजिए 28 9 35 दे रखा है, हम ऐड कर लेंगे 28 प्लस 9 प्लस 35 अपान 2, तो यानी आ गया 72 अपान 2। इसको डिवाइड करेंगे तो 36 आ गया, यानी एस की वैल्यू हमें मिल गई 36 सेंटीमीटर। फिर heron's formula लगाएंगे, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C, same. फिर 36, 36 माइनस 28, यहाँ देखिए 36 माइनस 9, 36 माइनस 35, ये रख दिया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा 36, यहाँ 36 माइनस 28 करेंगे तो 8 आ जाएगा, यहाँ 36 माइनस 9 लिखेंगे तो 27, और यहाँ 36 माइनस 35 करेंगे तो 1 आ जाएगा। इस तरह से हमें ये वैल्यू सब्ट्रैक्ट करने पर आ जाएगी। अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा 7776, और फिर उसका अंडर रूट निकाल लेंगे तो हमारे पास मिल जाएगा 36 अंडर रूट 6, अंडर, अंडर रूट 6 की वैल्यू रख देंगे तो आपका एरिया आ जाएगा 88.2 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये एक टाइल्स का आया है, जैसा कि हम क्वेश्चन में देख चुके हैं कि 16 टाइल्स है तो उसको 16 टाइल्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आएगा 1411.2 सेंटीमीटर स्क्वायर पूरा एरिया आ गया। अब हम कास्ट निकालते हैं 50 पैसे के हिसाब से, तो 50 पैसे को रुपए में कन्वर्ट करेंगे तो 0.5 आ जाएगा, तो 0.5 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। जब 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 705.60 रुपीज़ आ जाएगा। यानी टोटल जितना भी टाइल्स हैं, 16 टाइल्स हैं, उनको पॉलिशिंग करने में हमें सात सौ पाँच रुपये साठ पैसे यानी सेवन हंड्रेड फाइव रुपीज़ सिक्सटी पैसे उसका कॉस्ट आएगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a field is in the shape of a trapezium whose parallel sides are 25 centimeter and 10 centimeter और नॉन पैरेलल साइड्स हैं 14 सेंटीमीटर और 13 centimetre. Find the area of a trapezium. तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। देखते हैं, एक हमने ट्रेपेजियम बनाया जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, A B, B C, C D और डी ए, सब वैल्यू हमने पुट कर दिया। यहाँ पर हमने क्या किया है, एक लाइन ड्रा किया बी ई, ये ए डी के पैरेलल, ताकि ये एक पैरेललोग्राम हमें मिल जाए। तो यहाँ पर आप स्क्रीन देख स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये हमें एक पैरेललोग्राम मिल गया। और दूसरा क्या है, एक ट्रायंगल भी हमें मिल जा रहा है। तो बस क्या करना है, एक पैरेललोग्राम का एरिया निकाल लीजिए, एक ट्रायंगल का एरिया निकाल लीजिए, दोनों को सम कर लीजिए, इस पूरे ट्रेपेजियम का एरिया आ गया। यही इसका कॉन्सेप्ट है। तो समझने की कोशिश करते हैं, पहले हम ट्रायंगल का एरिया निकालते हैं। ट्रायंगल में देखिए कह रहा है ये एक साइड जो है पैरेलल साइड 10 सेंटीमीटर है और दूसरा पैरेलल साइड कह रहा है 25 सेंटीमीटर है। देखिए 25 और 10 है। तो हमने कहा इस इस लाइन के पैरेलल हमने लाइन ड्रॉ किया है, तो ये जब 10 सेंटीमीटर तो ये भी हमारा 10 सेंटीमीटर हो गया यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ से पूरा दिया 25, तो 25 में से 10 घटा देंगे तो ये वैल्यू हमें मिल जाएगी 15। इसका मतलब ये हुआ कि ई और सी की लंबाई हमें 15 सेंटीमीटर मिल गई। क्यों? क्योंकि 10 25 में से 10 घटा दिया हमने तो मिल गया 15 सेंटीमीटर यहाँ पर। तो अब हमारे पास ट्रायंगल जो है, इसका साइड दिया है 13, इसका साइड है 15 और इसका साइड दिया है 14 सेंटीमीटर। तो heron's formula का इस्तेमाल करके इसका एरिया आप आराम से निकाल सकते हैं। तो चलते हैं इसका एरिया निकालते हैं। सबसे पहले क्या करना होता है, एस निकालना होता है। तो एस के लिए फार्मूला क्या होता है, A plus B plus C by two. यहाँ पर देख लीजिए हमने अप्लाई किया तो एस बराबर पंद्रह, फिफ्टीन सेंटीमीटर ये देख रहे हैं, और बी है आपका फोर्टीन और सी है अपन थर्टीन। तो रख दिया हमने, जब सॉल्व किया तो फोर्टी टू पॉइंट टू यानी ट्वेंटी वन सेंटीमीटर आ गया एस की वैल्यू। एस की वैल्यू हमें मिल गया ट्वेंटी वन मीटर या सेंटीमीटर जो भी है। यहाँ चूंकि मीटर में वैल्यू है इसलिए मीटर में रख दिया। यहाँ पर हमने थोड़ा करेक्शन किया था क्योंकि सेंटीमीटर लिख दिया था गलती से, जबकि मीटर में वैल्यू दिया इसलिए यहाँ पर मीटर है। नेक्स्ट देखिए, अब एरिया निकालने का फार्मूला क्या होता है, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C रख दीजिए। एस की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन रख दिया। फिर एस माइनस ए यानी ट्वेंटी वन माइनस ए मतलब फिफ्टीन, ये देखिए फिफ्टीन दिया हुआ है, फिफ्टीन रख दिया। फिर एस माइनस बी यानी ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन, ये देखिए फोर्टीन दिया हुआ है, रख दिया हमने। फिर एस माइनस सी यानी ट्वेंटी वन माइनस थर्टीन, ये देखिए थर्टीन रख दिया। तो इस तरह से हमने सभी वैल्यू को यहाँ पुट कर दिया।
पुट करने के बाद इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। Twenty one, twenty one minus fifteen बराबर six, twenty one minus fourteen seven, twenty one minus thirteen eight आ गया। इस तरह से हमें ये घटाने पर हमें मिल गया। अब हम इसको सीधा मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद हमें मिलेगा सेवन जीरो फाइव सिक्स। अब सेवन जीरो फाइव सिक्स का हम अंडर रूट निकालेंगे तो एट्टी फोर मीटर स्क्वायर आ गया, यानी कि आपका जो ट्रायंगल है उसका एरिया हमें मिल गया एट्टी फोर मीटर स्क्वायर। अब दूसरा देखते हैं जो पैरेललोग्राम है। पैरेललोग्राम का फार्मूला होता है एरिया निकालने का, बेस इंटू हाइट। अब हमारे पास बेस तो है टेन सेंटीमीटर, लेकिन ये हाइट नहीं दे रखा है, तो हाइट यहाँ से निकाल देंगे। तो देखिए ये ट्रायंगल है, इसका एरिया निकालने का फार्मूला होता है बेस इंटू हाइट का हाफ। यहाँ से हमें ये हाइट मिल जाएगी, तो हम वही अप्लाई करने जा रहे हैं। यहाँ देखिए हाफ बेस इंटू हाइट का फार्मूला वन बाई टू किया फिफ्टीन, बी बी एफ यानी जो हाइट थी, फिर इसको जब सॉल्व किया तो हमें मिल गया एलेवन पॉइंट टू, यानी हाइट हमें मिल गया। अब हम अप्लाई करेंगे पैरेललोग्राम में, बेस इंटू हाइट होता है तो eleven point two into two ten, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेल्व मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो हमारे पास पैरेललोग्राम का भी एरिया आ गया और ट्रायंगल का एरिया आ गया। अब दोनों को हम ऐड कर लेंगे। दोनों को ऐड करेंगे यानी 84 प्लस 112 यानी 196 मीटर स्क्वायर। इस तरह से इस पूरे ट्रायंगल के एरिया, सॉरी ट्रेपेजियम के एरिया हमने निकाल लिया 196 मीटर स्क्वायर। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा अच्छे से। ये वो क्वेश्चन थे जो ncert में हमारे दिए हुए हैं क्लास नाइन्थ के chapter ट्वेल्व जो heron's formula का चैप्टर है उसमें ये सवाल दिए हुए थे। उसमें दिए गए हमने सारे सवाल यानी सभी क्वेश्चन को सॉल्व किया, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा है। तो इस तरह से आप, I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। इतना डिटेल में सब समझाने के बाद I hope आप सभी को heron's formula से रिलेटेड हर चीज़ समझ में आ गया होगा। चाहे किसी भी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसको सॉल्व करने में सक्षम हैं, अगर इस चैप्टर को बढ़िया से समझ गए तो। अगर एक बार में नहीं समझ में आया तो वीडियो को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, चार बार देखिए, लेकिन इसको समझ लीजिए ध्यान से। आप किसी भी एग्ज़ाम में एक दो क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड आते हैं सवाल सॉल्व कर लेंगे। और नाइन्थ के बच्चे जो हैं, क्लास नाइन्थ में जो पढ़ रहे हैं, उनका एक फुल चैप्टर तैयार हो गया, जो कि सबसे टफेस्ट चैप्टर माना जाता है। अच्छे अच्छे बच्चे नहीं समझ पाते हैं, तो इसमें हमने सिंपल फॉर्म में समझाने की कोशिश की है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का सुझाव है या कुछ पूछना चाहते हैं तो हमारा ईमेल आईडी है G S Gyan tube at the rate Gmail dot com, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर हमें मैसेज भी कर सकते हैं।
हमसे पूछ सकते हैं और हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब यूट्यूब पर भी वीडियो अवेलेबल है, फेसबुक पर भी है, गूगल पर भी अवेलेबल है और टेलीग्राम चैनल पर भी, वहाँ पर भी ये वीडियो और पीडीएफ अवेलेबल है, वहाँ से आप देख सकते हैं, कहीं पर देख लीजिए, समझ लीजिए आराम से। और ये ये channel 100% free of cost है, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है, इसलिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस पर प्रोवाइड किया गया हर स्टडी मटेरियल आपके लिए यूज़फुल है, उसको ज़रूर देखिए। लेकिन पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलें, ताकि एक नोट्स आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। अगर पीडीएफ डाउनलोड करने में कोई दिक्कत हो रही है तो भी हमें लिखें, हम आपको आ, मेल कर देंगे। तो आई होप आप सभी को इस चैप्टर में बताए गए क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। इसी के साथ आप सभी लोगों को GS Gyan Tube चैनल से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।